Hello students and welcome to my channel Anita Shiksha. और आज हम पढ़ेंगे बुक हनी सकल, जो RBSE and CBSE दोनों में चलती है, एनसीईआरटी की बुक है, और उसका first chapter who did Patrick's homework. और ये बहुत ही अच्छा चैप्टर है जो आप लोग इससे कनेक्ट कर पाएंगे अपने आप को, क्योंकि इस चैप्टर में पैट्रिक का गृह कार्य यानी होमवर्क किसने किया, ये चैप्टर का नाम है। आप लोगों का भी अगर कोई होमवर्क कर दे तो कितना इजी हो जाता है ना काम आप लोगों के लिए, लेकिन वो सही नहीं होता। तो चलिए, हमें अपना होमवर्क खुद ही करना चाहिए और उसके लिए हम ये चैप्टर पढ़ते हैं, who did Patrick's homework. ये चैप्टर जो है ये आपको एक छोटी सी सीख भी देने वाला है जो आपको चैप्टर के लास्ट में पता चलेगी। तो बिफोर you read यानी पढ़ा इसको शुरू करने से पहले कक्षा में चर्चा करें, discuss in class. Do you like homework, कि आपको क्या होमवर्क अच्छा लगता है करना? कुछ लोगों को तो, कुछ बच्चों को अच्छा लगता है, कुछ को नहीं लगता। Do you do it yourself, फिर दूसरी बात कि क्या उसे आप अपने आप ही करते हो या किसी की मदद लेते हो, और do you get help. What homework do you usually have, और किस तरह का जो, किस प्रकार का जो गृह कार्य है वो आपको मिलता है, किस तरह का वो होता है। Who did Patrick's homework, और इस चैप्टर में हम ये देखते हैं कि पैट्रिक का गृह कार्य किसने किया था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें बीच बीच में मैं आपको साथ के साथ डिफ़िकल्ट वर्ड्स भी बताती रहूँगी, तो आप अपनी पेंसिल, रबर और अपनी नोटबुक भी लेके बैठिएगा और उन वर्ड्स के साथ साथ में मीनिंग भी लिख लीजिएगा जो डिफ़िकल्ट हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। Patrick never did homework. Too boring he said. Patrick कभी भी अपना होमवर्क जो था यानी गृह कार्य जो था वो नहीं करता था। वह कहता था कि यह बहुत ही बोरिंग है। बोरिंग का मतलब आप लोग जानते हैं, अरुचिकर। बोरिंग का मतलब होता है जिसमें बिल्कुल उसको रुचि नहीं आती थी। वो कहता था ये बहुत ही बोरिंग काम होता है होमवर्क करना। He said he played hockey and basketball and Nintendo instead. Nintendo जो होता है ये एक प्रकार का वीडियो खेल है। तो वो कहता है कि वह होमवर्क करने की उपेक्षा क्या करना चाहता है, इसके स्थान पर वह हॉकी खेलना चाहता है, बास्केटबॉल खेलना चाहता है, निंटेंडो नाम का जो वीडियो गेम है उसे वह खेलता है। His teachers told him Patrick do your homework. वो कहता है कि उसके जो टीचर्स हैं वो उसको कहते हैं कि पैट्रिक तुम अपना होमवर्क करो और you won't learn a thing, और अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो तुम कुछ भी सीख नहीं पाओगे।
एंड इट्स ट्रू, और ये बात सत्य भी है। कभी कभी sometimes he did feel like an ignoramus, कभी कभी उसको ऐसा लगता है, इग्नॉर्मस का मतलब होता है अज्ञानी महसूस करना, ठीक है, लैक ऑफ एजुकेशन यानी शिक्षा की कमी जिस व्यक्ति को होती है उसके लिए इग्नॉर्मस वर्ड यूज़ किया जाता है। तो वो अपने आप को कभी कभी ऐसा महसूस करता है कि मुझे थोड़ी, मेरे में शिक्षा की थोड़ी कमी है क्योंकि वो पढ़ता नहीं है। But what could he do, लेकिन वो अब क्या कर सकता था, मगर वो क्या कर सकता था। ही हेटेड होमवर्क, क्योंकि उसको तो होमवर्क बिल्कुल भी पसंद नहीं था, गृह कार्य करना उसे बिल्कुल पसंद नहीं था। हेटेड का मतलब होता है घृणा करना। Then one day he found his cat playing with a little doll and he grabbed it away. एक दिन उसने अपनी बिल्ली को एक छोटी सी गुड़िया के साथ खेलते हुए पाया। To his surprise it wasn't a doll, लेकिन उसको ये देखकर आश्चर्य हुआ कि वो गुड़िया नहीं थी। ये देखिए आपको फोटो में दिखाई दे रहा है, ये बिल्ली है, इसके पास में एक छोटा सा बोना जैसा व्यक्ति दिखाई दे रहा है। तो बिल्ली इसके साथ खेल रही थी, यानी कि पहले पैट्रिक को लगा कि वो किसी छोटे से गुड़िया से खेल रही है, लेकिन but a man of the tiniest size. Tiniest का मतलब होता है बहुत ही छोटा, बिल्कुल छोटा सा। तो उसने पाया कि वो जो छोटी सी बिल्ली थी उसके हाथ में वो छोटी सी गुड़िया नहीं थी, एक छोटा आदमी था जिसकी छोटी सी साइज यानी आकार था। He had a little wool shirt with old fashion breeches and a high tall hat much like a witch's. यानी वो जो छोटा सा बोना था, यह जानकर उसे बहुत ही आश्चर्य हुआ कि वह गुड़िया नहीं थी बल्कि उस सबसे छोटे आकार का एक आदमी था। उसने उस छोटा सा जो आदमी था उसने देखा कि उसने ऊन का शर्ट और पुराने डिज़ाइन, पुराने प्रचलित तरीके का घुटनों तक का पायजामा पहना हुआ था और वह जादूगरनी की तरह एक ऊंचा लंबा टोप भी उसने लगा रखा था, विच इज़ यानी जादूगर की तरह। ही यील्ड सेव मी, यानी यील्ड का मतलब होता है चीखना, चिल्लाना। वो चिल्लाया सेव मी कि मुझे बचाओ। Don't give me back to that cat, कि मुझे वापस उस बिल्ली को मत देना, क्योंकि बिल्ली के हाथ में पास में था जिसको वो खिलौना समझ रहा था पहले पैट्रिक, और उसने उससे जब उठा के अपने हाथ में लिया तो देखा वो छोटा सा बोना था, और वो उससे विनती करता है कि मुझे बचा लो, मुझे इस बिल्ली को वापस मत देना। I will grant you a wish, I promise you that. और वो कहता है कि मैं तुम्हारी भी कोई, कोई भी एक इच्छा जो है, इच्छा कामना जो है वो पूरी कर दूंगा, और मैं आपसे ये बात, इस बात का वादा करता हूँ। प्रॉमिस यानी वादा करना। Patrick couldn't believe how lucky he was. अब जब उस बोने ने ये बात कही तो पैट्रिक बड़ा ही खुश हो गया और पैट्रिक को विश्वास ही नहीं हुआ कि वह कितना भाग्यशाली था, उसको ये महसूस होने लग गया। Here was the answer to all of his problems, कि अब उसकी सारी समस्याओं का जो समाधान था वो उसके सामने था। समस्याओं का प्रॉब्लम यानी समस्याएं और आंसर्स यानी हल। सो ही सेड, अब उसने कहा, only if you do all my homework till the end of the semester, that's thirty five days, if you do a good enough job I could even get A's. तो वो उसको कहता है कि अच्छा, लेकिन आ, अगर तुम मेरा सारा का सारा गृह कार्य जितना भी मुझे मिलेगा, पैंतीस दिनों का है, जब तक ये सेमेस्टर समाप्त होता है तब तक अगर तुम उसको पूरा पर्याप्त रूप से अच्छा काम कर देते हो और मुझे नियमित रूप से ए ग्रेड प्राप्त मैं कर लेता हूँ, तो फिर the little man face wrinkled like a dish cloth thrown in the hamper. और ये बात सुन के जो बूढ़ा आदमी था, सॉरी जो बोना व्यक्ति था, उसके क्या हो गया, रिंकल्ड का मतलब क्या होता है? रिंकल्ड का मतलब होता है झुर्रीदार, जैसे चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ पड़ जाती हैं ना, अपन देखते हैं बुजुर्ग आदमियों को, औरतों को, बूढ़े लोगों को थोड़ी झुर्रियाँ होती हैं उनके चेहरे पर, वैसे ही जो वो छोटा सा व्यक्ति था उसके चेहरे पर आ, उसको रिंकल्स दिखाई देने लग गए। यानी कैसे रिंकल्स, और वो रिंकल्स की भी इसमें शेप बताई है कैसे, dish cloth thrown in the hamper, कि जैसे आ, जो बर्तन धोने वाला जो कपड़ा होता है उसको अपन देखते हैं उसमें झुर्रियाँ सी पड़ जाती हैं, वो पूरा इकट्ठा सा हो, हो जाता है, वैसा उसने अपना चेहरा बना लिया। He kicked his eye legs and doubled his fist, और फिर उसने क्या किया, अपने पैरों को पटका और अपनी मुट्ठियाँ, फिस्ट मतलब होता है मुट्ठियों को दुगने जोश से बंद कर लिया। एंड ही ग्रिमेस्ड, ग्रिमेस्ड का मतलब क्या होता है कि त्योरी चढ़ाना। And scowled and pushed his lips, अब उसने grimaced, scowled and pursed his lips, अब उसने क्या किया कि अपने त्योरियां चढ़ा ली, यानी जो भौहें होती हैं उनको ऊपर चढ़ा लिया और गुस्सा, क्रोध, घृणा के भाव उसके होठों को उसने बिचकाया, यानी एकदम ऐसे अजीब सा बनाया और कहा, ओह I am am I cursed but I will do it, कि उसको लगा कि मुझे तो तुमने कोई अभिशाप दे दिया, क्या मैं अभिशापित हो गया हूँ, यानी उसको उसकी बात जो थी वो एक अभिशाप के समान लग रही थी। कर्स यानी अभिशाप देना किसी को।
पर वो कहता है मगर मैं इसे करूँगा, I will do it. यानी होमवर्क करने वाली जो बात थी वो उस बोने व्यक्ति को, बोने आदमी को भी बड़ी अजीब सी लगी, क्योंकि उसको भी वो काम बहुत मुश्किल लग रहा था, उसने कभी भी वो काम पहले नहीं किया था, इसलिए। And true to his word that little elf began to do Patrick's homework. और अपने शब्दों पे रहते हुए उस व्यक्ति ने, यानी उस छोटे से प्राणी ने पैट्रिक का गृह कार्य करना शुरू कर दिया। Except there was one glitch, लेकिन उसमें एक समस्या थी, यानी तकनीकी समस्या जब होती है तो उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं ग्लिच। तो एक जो ग्लिच थी यानी तकनीकी समस्या थी वो क्या थी कि the elf didn't always know what to do and he needed help. कि वो जो छोटा प्राणी जो था वो हमेशा यह नहीं जानता था कि उसे क्या करना है और उसे भी सहायता की ज़रूरत पड़ती थी। होमवर्क को कैसे करेगा वो, उसने कहा मैं होमवर्क तो कर दूंगा, लेकिन उस होमवर्क को करने के लिए जब चीज़ें मुझे समझ में नहीं आएगी तो तुम्हें मेरी उसकी मदद करनी पड़ेगी, उसने पैट्रिक से कहा। Help me, help me, he did say, and Patrick would have to help in whatever way. और वो कहता था कि मेरी सहायता करो, मेरी सहायता करो। जब वो ऐसा कहता था तो पैट्रिक को उसकी सहायता करनी ही पड़ती थी, चाहे वो किसी भी तरह से उसकी सहायता करे। I don't know this word, मैं इस शब्द को नहीं जानता। The elf squeezed while reading Patrick's homework. तो जो, अ, एल्फ था यानी वो जो छोटा प्राणी था वो क्या करता था, I don't know this word, वो कभी कहता था कि मुझे ये शब्द नहीं आता। The elf squeezed while reading Patrick's homework, यानी पैट्रिक का जब वो होमवर्क करता था तो वो स्क्वीज का मतलब होता है चरमराहट की जैसी आवाज़ निकालती है ना, चूं चूं करके, वैसी आवाज़ निकालता था। गिव मी अ डिक्शनरी, मुझे एक डिक्शनरी दो। शब्दकोश, डिक्शनरी यानी शब्दकोश जिसमें शब्दों के अर्थ मिलते हैं, उसको वो तलाश करने के लिए। No, what's even better, look up the word and sound it out by each other. तो वो कहता था नहीं, इससे भी अच्छा है कि शब्द को तलाश करो और उससे यानी उस प्रत्येक अक्षर को, को की उल्लेखित मात्रा के अनुसार उसकी ध्वनि निकालो, कि मुझे बताओ कि उस शब्द को कैसे बोलना है, क्या उसका मतलब है। When it come to maths, और फिर जब गणित की बारी आती थी, Patrick was out of luck. अब जब गणित की बारी आई तो पैट्रिक की भी बदकिस्मती थी। क्यों? What are times tables, तो उसने पूछा कि ये समय सारणी क्या है। उस बोने आदमी को पता ही नहीं था कि समय सारणी क्या होती है। The elf shrieked, और वो जो बोना आदमी था उसने पूछा और वो चीखा, श्रीक यानी चीखा। We elves never need that, कि हम छोटे जीवों को कभी भी इसकी आवश्यकता महसूस नहीं हुई। एल्व्स का मतलब होता है छोटे जीव, छोटा प्राणी यानी बोना व्यक्ति। And addition and subtraction and division and fraction, और वो कहता था कि जोड़ना, घटाना, भाग करना और भिन्न, ये सब। Here sit down beside me you, और वो कहता था कि तुम मेरे यहाँ बगल में, बिसाइड का मतलब होता है बगल में बैठ जाओ। You simply must guide me, और तुम्हें मुझे इसके बारे में निर्देशित करना पड़ेगा, यानी तुम्हारे को मेरी इसकी मदद करनी पड़ेगी, मुझे पूरे तरीके से तुम्हें इसको समझाना पड़ेगा। Elves know nothing of human history, to them it's a mystery. वो कहता है कि हम छोटे प्राणी मानव इतिहास के बारे में कुछ भी नहीं जानते और हमारे लिए यह एक रहस्य की बात है, मिस्ट्री यानी रहस्य। So the little elf already a shouter just got louder. तो इस प्रकार वह जो छोटा जीव था जो पहले से ज़ोर से पुकारता था थोड़ा और तेज हो गया, यानी उसकी आवाज़ और तेज हो गई। Go to the library, I need books more and more. और वो उसने कहा कि तुम पुस्तकालय जाओ और वहाँ से किताबें लेके आओ। बुक्स यानी किताबें, नीड यानी चाहिए, मुझे और किताबें चाहिए और भी ज़्यादा। And you can help me read them too. पहले तो तुम किताब लेके आओ और उसके बाद में तुम मेरी मदद करना उसको पढ़ने में भी। As a matter of fact every day in every way that little elf was a nag. अब नैग का मतलब क्या होता है? किसी बात के लिए किसी के पीछे पड़ जाने वाला व्यक्ति जो है होता है उसके लिए नैग यूज़ करा करता है। और वो ये कहता है as a as a matter of fact every day in every way little elf was a nag. तो सच तो बात यह थी कि प्रत्येक दिन यानी हर रोज़ हर तरीके से वह छोटा सा जो प्राणी था किसी बात के लिए किसी के पीछे पड़ गया था, ऐसा लगता था, यानी वो पैट्रिक के पीछे ही पड़ गया था। Patrick was working harder than ever and was it a drag. और अब उस एल्फ की मदद करने के लिए पैट्रिक को पहले से भी अधिक कड़ी मेहनत करनी पड़ रही थी। और क्या यह बुरा लगने वाला काम था? He was staying up nights and had never felt so weary. Was going to school with his eyes pulled and bleary. तो ब्लेरी का मतलब होता है लाल हो जाना, थकी हुई होना। पफ्ड मतलब होता है सूजी हुई। वियरी मतलब थका मांदा। और ड्रैग का मतलब होता है उबाऊ, बुरा लगने वाला काम, ठीक है? स्टे अप का मतलब होता है देर से सो जाना। तो ये जो वर्ड्स इसके अंदर आए हैं इस पैराग्राफ में, वो सारे ये बताते हैं कि पैट्रिक पहले से अधिक कड़ी मेहनत कर रहा था और वह रात को देर से सोने जाता था। उसने कभी भी इतना थका मांदा महसूस नहीं किया था। वह अपनी सूजी हुई और लाल थकी हुई आँखों से विद्यालय जा रहा था। फाइनली, फाइनली का मतलब होता है आखिरकार। The last day of school arrived, यानी विद्यालय का अंतिम दिन आ गया था। And the elf was free to go, और अब वो जो छोटा प्राणी था वो जाने के लिए स्वतंत्र था। बोना व्यक्ति जो था वो जाने के लिए स्वतंत्र था, क्योंकि उस दिन तक के लिए ही उसने उससे प्रॉमिस किया था पैट्रिक से कि मैं होमवर्क करूँगा। For as for homework there was no more, क्योंकि अब जो गृह कार्य की बात थी, होमवर्क यानी गृह कार्य, वो तो अब पूरा हो चुका था। So he quietly and slyly slipped out the back door, यानी जो उसने अपनी वादा किया था वो अब उसको ये था कि अब वो पूरा हो गया है, और इसलिए स्लिप आउट यानी आसानी से, और स्लाइली का मतलब होता है कपटपूर्ण तरीके से, और क्वाइटली यानी शांतिपूर्ण रूप से। वंडर्ड का मतलब होता है आश्चर्य हुआ, और प्रेज का मतलब होता है सराहना करना। मॉडल का मतलब होता है आदर्श, और किड का मतलब होता है बच्चा। और चॉर्स का मतलब होता है अरुचिकर परंतु अनिवार्य कार्य, यानी हमें पसंद तो नहीं होता लेकिन वो ज़रूरी होता है। चेयरफुल यानी खुशमिजाज, रूड का मतलब होता है अशिष्ट होना, और डेवलप्ड का मतलब होता है विकसित होना, उन्नत होना, और होल का मतलब होता है पूरा, पूर्ण, और एटीट्यूड का मतलब होता है दृष्टिकोण। तो अब देखिए इस लास्ट पैराग्राफ में आखिरकार विद्यालय का अंतिम दिन आ गया था और जो छोटा प्राणी था वो जाने के लिए स्वतंत्र हो गया। और जहाँ तक होमवर्क की बात थी, अब होमवर्क भी कोई बाकी नहीं था, इसलिए वो शांतिपूर्वक कपटपूर्ण तरीके से पीछे के दरवाजे से आसानी से निकल गया। बैक डोर यानी पीछे के दरवाजे से वो निकल गया। Patrick got his A's, his classmates were amazed. और हुआ ये कि पैट्रिक जो था उसको उसके जो काम था उसमें उसको एस मिले और वो बहुत ही खुश था। His teacher smiled and were full of praise. और जो उसके टीचर्स थे, जो उसके अध्यापक थे, वो उन्होंने, स्माइल का मतलब क्या होता है? मुस्कुराना, खुश होना। His teacher smiled and were full of praise, और उन्होंने उसकी खूब तारीफ करी। And his parents they wondered what had happened to Patrick. और जो उसके पेरेंट्स थे उनको भी आश्चर्य हुआ कि आखिर पैट्रिक ने ऐसा क्या किया जिससे कि उसका होमवर्क उसने पूरा कर लिया।
He was now the model kid, cleaned his room, did his chores, was cheerful, never rude, like he had developed a whole new attitude. यानी अब ये हुआ कि जो सब लोग थे उसका ए ग्रेड मिलने के कारण उसके सारे के साथी जो थे वो हक्के बक्के थे। उसके शिक्षक भी मुस्कुराए और उसको उसकी प्रशंसा करी। उसके माता पिता जो थे उनको भी आश्चर्य हुआ कि पैट्रिक को आखिर हुआ क्या है, इसने इतने अच्छे number. They wondered what had happened to Patrick. उनको आश्चर्य हुआ कि क्या हुआ, पैट्रिक इतने अच्छे नंबर कैसे लेके आया। He was now the model kid. और अब वो जो था वो बाकी बच्चों के लिए एक आदर्श बच्चा बन गया था। Cleaned his room, did his chores, was cheerful, never rude, like the like he had developed a whole new attitude. और अब वो अपना कमरा भी साफ करता था, अपने अरुचिकर कार्य भी करता था और खुश मिजाज हो गया था और कभी भी कोई भी गलत बात, अशिष्ट बात नहीं करता था, जैसा उसने एक पूरा का पूरा नया ही दृष्टिकोण विकसित कर लिया हो। You see in the end Patrick still thought he did he did made that tiny man to do all his homework. और देखिए सबसे मज़े की बात यह है कि आखिर में पाठ ख़त्म होने को आया है, लेकिन अभी तक पैट्रिक को ये चीज़ समझ में नहीं आई कि उसका ने सारा काम तो खुद ही किया था, क्योंकि एल, जो एल्फ था उसको तो कोई चीज़ आती नहीं थी, वो तो उसी को पैट्रिक को ही कहता था किताबें लेके आओ, आंसर ढूंढो, बताओ, मुझे जोड़ना नहीं आता, हर चीज़ से वो। और पैट्रिक जो था वो सारा काम उसने खुद ही किया था। लेकिन पैट्रिक अभी भी ये मानता था, उसने आखिर में ये सोचा कि मैंने जो छोटा बोना व्यक्ति था, यानी अंत में हमने देखा कि पैट्रिक अब भी ये सोचता था कि उसने छोटे प्राणी से अपना सारा गृह कार्य करवा लिया। But I will share a secret just between you and me, it wasn't the elf, Patrick had done it himself. लेकिन मैं आपको एक छोटी एक बात बताऊं कि वो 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 जो होमवर्क किया वो उस छोटे प्राणी ने नहीं किया था, वो किसने किया था? पैट्रिक ने खुद ही किया था। ये राज की बात है। तो हमने ये देखा कि इस पूरे पाठ में किस तरह से पैट्रिक को लगा कि उसने बोने से व्यक्ति से काम करवा लिया, लेकिन काम तो उसने खुद ही किया था। कैरोल मोर के द्वारा लिखा हुआ ये चैप्टर बहुत ही बढ़िया चैप्टर है। तो इस चैप्टर को पढ़ने के बाद में हमें क्या समझ में आता है कि हमें कई बार ऐसा लगता है कि हम कोई काम नहीं कर पाएंगे, लेकिन आखिर में वो काम मुश्किल नहीं होता और अगर हम कोशिश करते हैं तो हम उस काम को पूरा कर ही लेते हैं। जैसे कि इस पार्ट में काम तो सारा पैट्रिक ने किया, लेकिन उसने सोचा कि मैं एल्फ की मदद कर रहा हूँ और एल्फ सारा काम कर रहा है, बल्कि काम सारा का सारा पैट्रिक स्वयं ही कर रहा था। तो इसीलिए हमें किसी चीज़ से घबराना नहीं चाहिए, होमवर्क से बिल्कुल भी नहीं डरना चाहिए, अपना होमवर्क हमें खुद ही करना चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा हम अपना होमवर्क करते हैं उतनी ही हम चीज़ों को सीखते हैं, हमारा ज्ञान बढ़ता है और हम अपनी पर्सनैलिटी में सुधार लेके आते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा नॉलेज होगा उतना ही हम दूसरे लोगों को प्रभावित कर पाएंगे और हम अपनी बात को सही तरीके से उनको समझा पाएंगे। तो चलिए बच्चों, अब नेक्स्ट जो है हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे और तब तक आप लोग इस पूरे चैप्टर को एक बार वापस से पढ़िएगा। जैसे जैसे मैं लाइन बोलती हूँ आप लोग पीछे पीछे बोल के और रीडिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं। डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो मैं बताती हूँ उनको लिख के आप उनके मीनिंग्स भी याद कर सकते हैं। Okay, have a nice day and all the best for your exams. और जाने से पहले मेरे वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और भी बच्चों को इसके बारे में बताइएगा ताकि वो भी इसका पूरा पूरा फ़ायदा उठा सकें। Okay, have a nice day, thank you and bye bye.